नमस्कार दोस्तों, RAJESH AYURVEDIC TIPS चैनल पर आपका स्वागत है। ये जो आप पौधा देख रहे हैं, ये बहुत ही अच्छा औषधि पौधा होता है और ये लगभग सभी घरों में ये उगाया जाता है। ये इस, इस पौधे को आयुर्वेद में सदाबहार के नाम से जानते हैं और इसकी पत्तियों का सेवन जो है आयुर्वेद के मुताबिक यदि कर लिया जाए तो कई सारी गंभीर समस्याओं से आप निजात पा सकते हैं। आयुर्वेद में सदाबहार की पत्तियों का इस्तेमाल काफ़ी समय से किया जा रहा है। तो आज मैं इसी पौधे के बारे में आपको जानकारी दूंगा। डायबिटीज़ जैसी गंभीर समस्या में सदाबहार की पत्तियों को रामबाण माना जाता है और इसके अलावा सदाबहार पौधे का प्रयोग कई गंभीर रोगों के उपचार के रूप में प्रयोग किया जाता है। शरीर में वात और कफ दोष को दूर करने के लिए सदाबहार की पत्तियां बहुत उपयोगी सिद्ध हुई हैं। इनमें मौजूद जो कड़वापन का गुण होता है वो शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। सदाबहार का मतलब हर समय हरा भरा रहने वाला होता है। सदाबहार का पौधा घर पर लगाने से घर की नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाती है, सकारात्मक ऊर्जा का विस्तार होता है और जिससे घर में प्रेम और मिठास तो ये बढ़ाता है। सदाबहार का फूल शनिदेव को भी प्रसन्न करता है, साथ ही राहु और केतु के दुष्प्रभावों को भी खत्म करता है। इस पौधे में इतने गुण हैं, ये बहुत ही बढ़िया आयुर्वेदिक औषधि है, इससे सैकड़ों फायदे हैं। इस वीडियो में कुछ घरेलू वो उपचार बता रहा हूँ जो ज़्यादातर लोगों को होते रहते हैं, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में वो रोग दोष उत्पन्न होते रहते हैं, उन्हीं को मैं बताऊंगा। प्रयोग बहुत ही सरल है और वीडियो को अंत तक देखें, पता नहीं कौन सा प्रयोग आपके काम आ जाए। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और घंटी के बटन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें। वीडियो अच्छा लग रहा हो, जानकारी अच्छी लग रही हो तो दोस्तों मित्रों को भी शेयर करें ताकि उनको भी इस पौधे का फ़ायदा मिले। सदाबहार की पत्तियों में कुदरती ऐसे गुण हैं जो दर्द को कम करते हैं। कभी-कभी काम करते समय शरीर की मांसपेशियों में खिंचाव उत्पन्न हो जाता है, जिसके कारण वहाँ पर दर्द उत्पन्न हो जाता है। सदाबहार की पत्तियों का रस मांसपेशियों की खिंचाव को ठीक करता है और साथ ही उसमें जो दर्द हो रहा है उसको भी ठीक करता है। ये एक दर्दनाशक के तौर पर इसके पत्तियों का रस काम करता है। खिंचाव वाले स्थान पर इसकी पत्तियों का रस लगाएं तो बहुत जल्दी आपको आराम मिल जाएगी। सदाबहार की पत्तियां विटामिन ई से भरपूर होती हैं, इसलिए स्किन की हर परेशानी में ये फ़ायदा पहुंचाती हैं। स्किन में कील मुहासे झाइयाँ हों अथवा चेहरे में सांवलापन हो या फिर त्वचा में कहीं पर गांठ बन गई हो, इस तरह की सभी परेशानी में सदाबहार की पत्तियों का रस निकालकर रुई की सहायता से लगाने से कील मुहासे दाग धब्बे तो ठीक होती हैं, साथ में गांठ भी ठीक हो जाती है। गांठ को ठीक करने के लिए ये प्रयोग थोड़ा आपको लंबे समय तक करना पड़ सकता है। मधुमेह की समस्या बहुत ही आम समस्या हो गई है, ये इतनी तेज़ी से बढ़ रही है। आज के आधुनिक जीवन शैली इतनी बेकार है, लोग प्रकृति से दूर होते जा रहे हैं, इसलिए लोग घरों में आर्टिफिशियल पौधे लगाते हैं, बाज़ार से खरीद लाते हैं, आर्टिफिशियल लगाते हैं।
क्या फ़ायदा उससे मिलता है? ऐसे प्लास्टिक पौधों से कोई लाभ नहीं होता है। यदि आप सदाबहार जैसे सदाबहार को भी लगाइए, ऐसे और भी तमाम पौधों को लगाइए, जड़ी बूटियों को घर पर लगाइए, उनसे बहुत अच्छे आपको बेनिफिट्स मिलेंगे। तो ये साथ में ये इस पौधे से क्या लाभ है? ये डायबिटीज़ को तो कंट्रोल करेगा, बहुत सारी बीमारियों में आपके घर के सभी सदस्यों की ये हेल्प करेगा। इनकी सात आठ पत्तियों को आप अगर स्वस्थ हैं तब भी आप खा सकते हैं, तो तो बहुत ही अच्छा लाभ है। मधुमेह की समस्या को ये पूरी तरह से कंट्रोल करता है और इंसुलिन के निर्माण में सहायता करता है। साथ ही रक्त में मौजूद ग्लूकोज को ऊर्जा में भी परिवर्तित करता है। ये है इसका फ़ायदा। सदाबहार की पत्तियों में कुछ ऐसे एल्कलाइड्स पाए जाते हैं जो ब्लड प्रेशर में फ़ायदेमंद होते हैं। आप ब्लड प्रेशर में इसकी सदाबहार की पत्तियों का उपयोग कर सकते हैं। सदाबहार की पत्तियों में मौजूद कैंसर रोधी गुण शरीर में कैंसर सेल्स को ख़त्म करते हैं। जो कैंसर सेल्स बढ़ने लगती हैं उनको कंट्रोल करते हैं, उनकी उनको नष्ट करते हैं, कैंसर की कोशिकाओं को ख़त्म करते हैं और अच्छी कोशिकाओं का निर्माण करते हैं। किडनी स्टोन की समस्या में सदाबहार की पत्तियों का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद होता है। किडनी की पथरी हो जाने पर सदाबहार की पत्तियों को पानी में उबाल लें और फिर उस पानी को लगभग 50 एमएल की मात्रा में सुबह शाम आप सेवन करें तो किडनी की पथरी जो है वो निकल जाती है और किडनी भी हेल्दी होती है। सदाबहार की पत्तियाँ एंटीविनोमस प्रॉपर्टी पाई जाती है। इसकी पत्तियों का रस सांप एवं बिच्छू के काटने पर जहर को फैलने से रोकता है। एक चम्मच रस को पीने से और इसके रस के दंश वाले स्थान पर लगाने से जहर कंट्रोल होने लगता है। इसके अलावा कीट, बर, ततैया के काटने पर भी आप इसकी पत्तियों के रस को लगाने से दर्द, जलन में तुरंत आराम मिल जाता है। सदाबहार के फूलों में एंटी इंटीग्रेंट्स ऐसे होते हैं जो खांसी, जुकाम, अस्थमा और श्वास नलियों की सूजन, सर्दी से निजात दिलाने में मदद करते हैं। इसके फूलों को आप काढ़ा बनाकर इसकी पत्तियों को मिलाकर पीने से कफ बलगम भी कम हो जाता है। यदि छोटी उम्र में ही बाल सफ़ेद हो रहे हों तो सदाबहार की पत्तियों और फूलों को प्रयोग करके आप बालों को काला कर सकते हैं। करना यह है कि सदाबहार की पत्तियों को और फूलों का रस लगभग एक से दो चम्मच की मात्रा में निकाल लें और कुछ बूंदें उसमें कैस्टर ऑयल की मिला लें और थोड़ा सा एक चम्मच लगभग नारियल का तेल मिलाकर बालों में प्रतिदिन उसको थोड़ा सा नींबू भी मिला लें और बालों में प्रतिदिन मसाज करें। इससे क्या होगा, आपके बालों में धीरे धीरे वो बाल काले होने लगेंगे। ये प्रयोग आपको कुछ दिनों तक करना पड़ेगा, लेकिन बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिलेगा। अगर आपको कोई भी बीमारी नहीं है तो इसको ये दो तीन फूलों को और दो तीन पत्तियों को आप प्रतिदिन सुबह आप खाली पेट चबाइए, आपको बहुत ही अच्छा इससे लाभ मिलेगा। सदाबहार की पत्तियों का रस दिमागी बीमारियों को ठीक करने में बहुत ही कारगर है। इसमें मौजूद पोषक तत्व अनिद्रा, अवसाद, पागलपन, एंजाइटी जैसी बीमारियों से बचाता है। इसकी पत्तियों को एक चम्मच रस को शहद के साथ मिलाकर पीने से अच्छा आराम मिलता है। इसके अलावा सदाबहार की पत्तियों का रस पीने से इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है, नर्वस सिस्टम भी ठीक रहता है।
महिलाओं के गर्भाशय से संबंधित सभी समस्याओं को ये दूर करता है, गर्भाशय की मांसपेशियों को मजबूत करता है, अनियमित माहवारी को नियंत्रित करने में मदद करता है और झड़ते हुए बालों को ये रोकता ही है। सदाबहार की पत्तियों का रस नाक और गले के संक्रमण को दूर करने में बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसकी पत्तियों की चाय बनाकर पीने से इन्फेक्शन दूर हो जाता है, क्योंकि इसकी पत्तियों में विंडोलिन नामक तत्व पाया जाता है जो संक्रमण को खत्म करता है। इस प्रकार से आपने देखा कि सदाबहार कितना अच्छा औषधि पौधा है और सदाबहार के ये जो फूल और पत्तियाँ होती हैं, इनका पाउडर बाज़ार में भी मिलता है। आप बाज़ार से भी इनका पाउडर खरीद सकते हैं, उसको प्रयोग कर सकते हैं या अपने घर में पौधा लगा लीजिए तो वो तो बहुत ही अच्छा है। इस प्रकार से वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you, जय हिंद।